नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे Over Limit Consent के बारे में। आपको पता ही होगा, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है फ्लिपकार्ट axis bank का या axis bank का कार्ड अगर आपके पास है तो आपको एक नोटिफिकेशन आया आया होगा जिसमें Over Limit Consent के बारे में कहा जा रहा है, जिसमें आपको यस या नो करना है। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं कि उसमें यस करें या नो करें, उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले आपको बता दूं, मैंने इसमें यस किया है। क्यों किया है आपको पहले बताता हूं कि Over Limit Consent है क्या। तो अगर जितना मैंने समझा है, जो वीडियोज़ देखी हैं या जो आर्टिकल्स वगैरह पढ़े हैं, उसके अकॉर्डिंग जितना मैंने समझा है वो आपको समझाता हूँ। तो ओवर लिमिट ये है कि आपका जो कार्ड का लिमिट मान लीजिए दस हज़ार है, उसके बाद आप को किसी शॉप पे जाना पड़ता है और जाने के बाद वहाँ पे ग्यारह हज़ार रुपये का कोई सामान आप लेते हैं और कार्ड स्वाइप कर देते हैं और दस हज़ार के लिमिट पे आप ग्यारह हज़ार का स्वाइप करते हैं तो आपका जो अमाउंट है वो ग्यारह हज़ार तो कट जाएगा, लेकिन क्योंकि क्रेडिट लिमिट आपकी दस हज़ार थी तो एक हज़ार पे जो ओवर लिमिट चार्जेस है वो लगा दिए जाते थे। इससे रिलेटेड आपको चार्जेस वगैरह से रिलेटेड मैसेज भी आपको रिसीव हो जाता था और साथ ही साथ आपको ये भी पता चल जाता था कि चार्जेस कितने लगे हैं। तो इसी को अब क्या हुआ है कि जो ये Over Limit Consent वाला है, इसमें दो ऑप्शन आप कह सकते हैं कि आ गया है। पहला कि अगर आप यस करते हैं विद चार्जेस के साथ, यानी कि आपका अगर दस हज़ार का लिमिट है और आप अगर ग्यारह हज़ार रुपये यूज़ करते हैं, कार्ड से स्वाइप करते हैं, तो आपका जो एक हज़ार रुपये लगेगा उस पर जो चार्जेस होंगे, जो आरबीआई की न्यू गाइडलाइंस है उसके अकॉर्डिंग, जो पॉलिसीज़ हैं उसके अकॉर्डिंग चार्जेस लग जाएगा। ये चीज़ कस्टमर्स को बताने के लिए कहा गया, तो लोगों को नोटिफिकेशन इस तरह से उनके होम पेज ऐप पर दिखा, तो उसके बाद वहाँ पे उनको यस करना था या नो करना था। तो आपको समझ आया होगा कि अगर आप यस करते हैं तो आप जो लिमिट है उसको यूज़ करेंगे, साथ ही साथ आपको जो एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा आपने यूज़ किया है, या एग्जांपल के लिए बोल रहा हूँ एक हज़ार, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, तो उसमें ज़्यादा इन द सेंस कि अगर आपका पंद्रह हज़ार है तो सोलह हज़ार सत्रह हज़ार कर सकते हैं, पचास हज़ार है तो साठ हज़ार कर सकते हैं। लेकिन वहाँ पे आप रेडी हैं और आपको पता है कि चार्जेस उससे जितना भी लिमिट है उससे ज़्यादा जितना भी होगा उस पर लगेगा, ये आपको अपडेट होना चाहिए। तो यस करेंगे तो ये चीज़ आपको अप्लीकेबल हो जाएगी। अब बात करते हैं जो नो करेंगे उनके लिए। तो अगर आप यहाँ पर नो करते हैं तो नो करने के बाद आप चाहे जितना लिमिट से ज़्यादा का स्वाइप करें होगा ही नहीं। यानी कि अगर मान लीजिए दस हज़ार की लिमिट है और आप ग्यारह हज़ार की ट्रांजेक्शन करते हैं किसी सामान की या प्रोडक्ट की उस कार्ड से जिसमें सिर्फ दस हज़ार की लिमिट है, तो वो होगा ही नहीं, जितना मैंने समझा है, जितना मैंने वीडियोस देखी हैं उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ। तो ये चीज़ है, अगर आपको यस करना है चार्जेस के साथ। और अगर बात करें axis bank की तो वहाँ पे 50% तक आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि अगर आपका लिमिट दस हज़ार है तो आप सिर्फ पाँच हज़ार एक्स्ट्रा यानी कि पंद्रह हज़ार की आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। ओवर लिमिट का जो पॉलिसीज है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। और अगर नो करते हैं तो पंद्रह हज़ार का स्वाइप होगा ही नहीं, और ना ही ग्यारह हज़ार का होगा, ना ही दस हज़ार सौ रुपये का होगा, दस हज़ार का होगा। और अगर आप उससे नीचे करते हैं तो वो तो होगा ही। यानी कि आपका ओवर लिमिट ट्रांजेक्शन जो होगा वो जहाँ तक आ, मैंने वीडियोस देखी है वो फेल्ड हो जाएगा, आपको चार्जेस नहीं देना होगा उस केस में, ना ही उसमें जो एक्स्ट्रा लिमिट का आपने प्रोडक्ट लिया या फिर दस हज़ार के बजाय ग्यारह हज़ार का स्वाइप किया वो होगा ही नहीं। तो इसमें क्या है, ना आपका चार्जेस लगेगा, ना ही आपका कार्ड जो है वो उस ट्रांजेक्शन को अप्रूव्ड करेगा। ये चीज़ है नो का मतलब। और अगर आप यस करते हैं तो आप ये आ, कहते हैं जिससे भी आप सर्विस ले रहे हैं उनको कि आप कितने परसेंट तक यूज़ करेंगे। तो फ्लिपकार्ट axis bank जो मैं यूज़ करता हूँ उसमें जो नोटिफिकेशन आया था उसमें 50% तक आपकी लिमिट का ओवर लिमिट यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने उसको यस कर दिया है क्योंकि मुझे लगता है कि मान लीजिए कभी ज़रूरत पड़ गई तो भले ही एक्स्ट्रा चार्जेस जो लग रहे हैं वो जो मुझे पता है ऑलरेडी पहले ही, और ये तो माइंड में रहता ही है कि आपका लिमिट कितना है, कितना यूज़ करना है, लेकिन फिर भी अगर मुझे यूज़ करना हुआ या ओवर लिमिट करना हुआ तो जो चार्जेस है वो जो आरबीआई की गाइडलाइंस है उसके अकॉर्डिंग लगेगा और वो शायद मैं दे भी दूंगा क्योंकि वो मुझे पता ही है और मैंने यस किया है। और अगर आप नो करते हैं तो नो नो वाले केस में मैंने आपको बताया ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाएगा, ट्रांजैक्शन होगा ही नहीं और आपके जो चार्जेस वगैरह हैं जो एक्स्ट्रा लिमिट का आपने स्वाइप किया था वो होगा नहीं, तो चार्जेस आपको देना नहीं होगा क्योंकि आपने यूज़ ही नहीं किया। इस वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि जो ओवर लिमिट का कंसेंट करके जो एक आया था अभी क्रेडिट कार्ड को लेकर के, हो सकता है अभी axis bank का हमने देखा है और भी बैंक्स का ये अपडेट आए या और उनके प्लेटफॉर्म पे उनके होम पेज पर इस तरह से आपको चूज़ करने के लिए, ऑप्शन चुनने के लिए मिले। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैंने कुछ नहीं बताया इससे रिलेटेड तो आप जरूर कमेंट कर दीजिए ताकि मुझे भी पता चल जाए, लोगों को भी पता चल जाए। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।